हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rahul academy पर। आज हम आपके SSC MTS के लिए जीके जीएस के महत्वपूर्ण प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं। तो इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रट लीजिएगा और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नुकसान ना करते हुए सीधे अपने क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि किसी पूंजीगत वस्तु की टूट फूट के लिए वार्षिक भत्ता डैश कहलाता है, तो इसे आपका मूल्यह्रास कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मूल्यह्रास। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारत में अहोम साम्राज्य डैश में स्थित था, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यह आपका ब्रह्मपुत्र घाटी में स्थित था। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ब्रह्मपुत्र घाटी। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि दीपावली उस दिन का प्रतीक है जब भगवान राम राजा रावण को पराजित कर डैश वर्षों के वनवास के बाद अयोध्या लौटे थे, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा चौदह वर्ष के बाद ये आपका अयोध्या लौटे थे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा चौदह वर्ष। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि चंद्रमा लगभग डैश दिनों में पृथ्वी का चक्कर पूरा करता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सत्ताईस दिन में आपका पूरा करता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सत्ताईस दिन। अगला आपका क्वेश्चन दिया गया था कि मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य के लिए किस प्रसिद्ध महिला को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एलम इंदिरा देवी को सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एलम इंदिरा देवी। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि विज्ञान की आवर्त सारणी में एम एन किस रासायनिक तत्व का प्रतीक है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मैग्नीज का आपका प्रतीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मैग्नीज। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि अर्चना भारत में लोकसभा चुनाव लड़ना चाहती है, वह अधिकतम कितने निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकती है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दो निर्वाचित क्षेत्र से आपका चुनाव लड़ सकती है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दो निर्वाचित क्षेत्र। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत भारतीय संविधान के किस भाग में है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा भाग चार में आपका राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के बारे में वर्णन किया गया है। और जो आपका राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत है, अगर आपसे अनुच्छेद पूछेगा तो अनुच्छेद आपका छत्तीस से इक्यावन हो जाएगा। और जो आपका राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत है यह किस देश के संविधान से लिया गया है, तो यह आपका आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चौथा भाग। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि आगरा के एक बैंकर शिवदयाल साहब ने डैश में राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की थी, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अठारह सौ इकसठ ईस्वी में आपका राधा स्वामी सत्संग की स्थापना की गई थी। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा पेशा मौसमी बेरोजगारी का एक प्रकार है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा किसान आपका इसका प्रकार है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा किसान। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि किस देश ने क्रिकेट महिला एशिया कप 2022 जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा भारत के द्वारा जीता गया है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा भारत। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य का लिंगानुपात सबसे कम है? तो सबसे कम लिंगानुपात आपका हरियाणा राज्य का है। तो हरियाणा इसका करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि नाहिद सिद्दीकी को अक्टूबर 2017 में मिलाप पेस्ट के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, वह किस नृत्य शैली के लिए जानी जाती है? देखिए इनका संबंध आपके कथक नृत्य से है। और कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथक आपका उत्तर प्रदेश राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कथक नृत्य। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का प्रावधान करता है? तो अनुच्छेद 338 करता है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अनुच्छेद 338। इसके आगे आपको अगला क्वेश्चन दिया गया था कि गुरु बिपिन सिंह का संबंध भारत की डैश नृत्य शैली से है। तो इनका संबंध आपके मणिपुर नृत्य से है। और मणिपुर जो आपका शास्त्रीय नृत्य है ये आपका मणिपुर राज्य से संबंधित है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने कितने रजत पदक जीते थे? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दो आपके रजत पदक जीते थे। और देखिए जो आपका टोक्यो ओलंपिक 2020 वाला था ये आपका 2021 में खेला गया था। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दो रजत पदक। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि लोमस ऋषि गुफा निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बराबर की पहाड़ी पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बराबर पहाड़िया। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने डैश में शांति निकेतन की स्थापना की थी। तो देखिए शांति निकेतन की स्थापना आपके रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा उन्नीस सौ एक ईस्वी में किया गया था। तो उन्नीस सौ एक इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि चूना पत्थर डैश का एक प्रकार है, तो यह आपका अवसादी शैल का एक उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा अवसादी शैल। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए डैश का प्रावधान करता है। तो अनुच्छेद इक्यावन ए का संबंध आपके मौलिक कर्तव्य से है। और मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य आपके रूस के संविधान से लिया गया है। और मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? तो मौलिक कर्तव्य की संख्या आपका ग्यारह है। देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के दौरान आपके दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था संविधान में। और जो आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है इसे आपका छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में जोड़ा गया था। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मौलिक कर्तव्य। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि किस राजा को उसके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाया गया है? तो आपका समुद्रगुप्त को दिखाया गया है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा समुद्रगुप्त। अगला क्वेश्चन था कि इंदौर घराना भारतीय शास्त्रीय संगीत के प्रमुख मुखर घरानों में से एक है, इसकी स्थापना डैश ने की थी। तो इसकी स्थापना आपके उस्ताद अमीर खान के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उस्ताद अमीर खान। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से कौन सा जरायुज जंतु का एक उदाहरण नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जो आपका पक्षी है, ये आपका जरायुज का उदाहरण नहीं है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग डैश के बीच से होकर गुजरता है। तो ये आपका दिल्ली और आपके अमृतसर के बीच से होकर गुजरता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दिल्ली और आपका अमृतसर। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन दिया गया था कि कुछ विशेष परिवर्तनों के साथ टैडपोल का वयस्क में रूपांतरण डैश कहा कहा जाता है। तो इसे आपका कायांतरण कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कायांतरण।